नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Roshan one double four one recipes में आपका स्वागत है। आज हम कच्चे आलू और बची हुई रोटी के आटे से बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनाएंगे, जिसमें आपको समोसा, कचौरी, पेटीज तीनों का टेस्ट मिलेगा। तो आप आज के बाद जानबूझकर ज़्यादा आटा गूटेंगे। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर तीन आलू के छिलके निकालकर पानी में रेडी रखा था। अब हमें कच्चे आलू को अच्छे से ग्रेटर से छीन लेंगे। इस तरह से लच्छा बनाना है। हम यहाँ पर तीनों आलू को इस तरह से छीन लेंगे और लच्छा बना लेंगे। यहाँ पर अच्छे से आलू को छीन लिया है। अब हम दो से तीन बार अच्छे से वॉश कर लेंगे। अच्छे से दो से तीन बार वॉश कर लिया है। आप देख सकते हो आलू का कलर चेंज हो गया है। अब हमें पानी निकालना है, तो इस तरह से अच्छे से निचोड़ के ड्राई कर लेंगे और प्लेट में रखते जाएंगे। इस तरह से सारे आलू को निचोड़ लेंगे। अब हम स्टफिंग बनाएंगे। उसके लिए बाउल में छीना हुआ आलू लेंगे। सारे आलू यहाँ पर ले लेने हैं। आप देख सकते हो कितनी अच्छी तरह से खुले खुले हो गए हैं। अब हम इसमें लच्छा प्याज ऐड करेंगे। लच्छे में कट करना होगा प्याज को। प्याज हमने दो नंग लिया है। हरा धनिया ऐड कर लेंगे। काटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे, टेस्ट के हिसाब से लेनी है। अगर आपको कम तीखा चाहिए तो मिर्च की जगह पे पेस्ट भी ले सकते हो। और काली मिर्च ऐड करेंगे एक चम्मच जितनी। एक चम्मच जितना जीरा ऐड करेंगे। अभी हम नमक ऐड नहीं करना है, अच्छे से मिक्स करना है। अभी से नमक ऐड करने से पानी रिलीज होगा और हमारा स्टफिंग ज़्यादा गीला हो जाएगा, इसलिए अभी नमक ऐड करना नहीं है। दो से तीन मिनट के लिए एक तरफ छोड़ देंगे। अब हम गेहूं के आटे की लोई लेंगे। सबसे पहले चार रोटियां बेलकर रेडी कर लेंगे। यहाँ पर गेहूं का आटा पहले से ही गूंथ के रेडी रखा था। यहाँ पर रोटी की थिकनेस हमें ज़्यादा पतला भी नहीं करना है और ज़्यादा थिक भी नहीं करना है, मीडियम कंसिस्टेंसी में रेडी करना है। आप यहाँ पर डस्ट या ऑयल ले सकते हो बेलने के लिए। इस तरह से रोटी बनाकर रेडी कर लेंगे। हमने यहाँ पर रोटियां बेल ली है। आप देख सकते हो हमने रोटी की थिकनेस किस तरह से रखी है।
सबसे पहले एक रोटी लेंगे, पहले स्टफिंग को रेडी कर लेंगे। स्टफिंग यूज़ करने के टाइम ही हमें स्टफिंग में नमक ऐड करना है। नमक ऐड कर लेंगे टेस्ट के हिसाब से, अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पर स्टफिंग रेडी हो चुका है। अब हम रोटी पे टोमेटो केचप लगाएंगे। केचप को अच्छे से फैलाना है रोटी पे। आप चाहो तो यहाँ पर शेजवान चटनी भी यूज कर सकते हो। अब हम ऊपर स्टफिंग ऐड करेंगे। स्टफिंग को भी हम पूरी रोटी पे फैला लेंगे। इस तरह से अच्छे से हाथों से ही सेट कर लेंगे। रोटी की बॉर्डर को छोड़ देना है। अच्छे से स्टफिंग को सेट कर लिया है। अब हम ऊपर से दूसरी रोटी से कवर कर लेंगे। इस तरह से रोटी रख देंगे और साइड में इस तरह से प्रेस कर लेंगे। बीच में एयर ना रह जाए उसका हमें ध्यान रखना है। इस तरह से प्रेस करके सेट करना है। अब हम वापस ऊपर टोमेटो केचप लगाएंगे। वही प्रोसेस हमें सेकंड टाइम करनी है। केचप को फैला लेंगे और पहले की तरह हमें स्टफिंग को भी इस तरह से फैला लेना है। अब हम वापस ऊपर थर्ड रोटी को भी इस तरह से रख के कवर कर लेंगे और साइड से प्रेस करके सेट कर लेंगे। यहाँ पर तीन रोटी की साइज सेम रखनी है और प्रेस करके सेट कर लेना है। पूरी सील करना है, एयर ना रहे उसका हमें ध्यान रखना है और खुल ना जाए उसका भी हमें ध्यान रखना है। अब हम स्टीम प्लेट लेंगे। स्टीम प्लेट को तेल से गार्निश करके रेडी रखा था। प्लेट में हमें जो रोटी रेडी बनाई है वो रखना है और स्टीम देना है। स्टीम कुकर में हमें सात से आठ मिनट तक मीडियम फ्लेम पे स्टीम देना है और कवर कर लेंगे। हमारी सात से आठ मिनट हो चुकी है। आप देख सकते हो रोटी स्टीम हो चुकी है। अब हम प्लेट को ठंडा करने के लिए बाहर निकाल लेंगे। स्टीम की हुई रोटी ठंडी हो चुकी है। अब हम रोटी को पिज़्ज़ा कटर से कट लगा लेंगे। इस तरह से हमें कट लगाना है। प्रेस करके छह कट लगाना है पिज़्ज़ा की तरह। हमने कट लगा लिया है, आप देख सकते हो अच्छे से पिज़्ज़ा की तरह पीस बन गया है। अब हमें पीसीस की साइज़ वाला हिस्सा थोड़ा प्रेस करके सेट करना है। अब हमें ये पीसीस को फ्राई करना है। तो हमने यहाँ पर मैदे की पेस्ट बना ली है, उसमें हमें डीप करना है, पूरा डीप करना है इस तरह से, और गर्मा गर्म तेल में इस तरह से रखते जाना है। आप बिना फ्राई किए हुए भी स्टीम करके भी खा सकते हो। मीडियम गैस पे फ्राई होने देंगे और रोटी का जो कलर आता है वैसा ही कलर आने तक हमें फ्राई करना होगा। हमारी रोटी का कलर बहुत ही अच्छे से आ गया है। अब हम निकाल लेंगे और प्लेट में रखते जाएंगे। इस तरह से सारी रोटी को फ्राई कर लेंगे। ये नाश्ता बनकर रेडी हो गया है और गेहूं से रेडी किया है तो हेल्दी भी है और टेस्ट भी। आप बच्चों को इस तरह का नाश्ता घर पर ही सर्व कर सकते हो। आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें।